हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है ATISHELECTRICALTOUCH पर। आज हम इस वीडियो में एसी सप्लाई क्या है और एसी सप्लाई खोज किसने किया था, आज हम देखेंगे। आप सभी वीडियो के अंत तक बने रहिए। विद्युत यानी इलेक्ट्रिसिटी हमारे दैनिक जीवन में एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। बिजली से हमारे घरों के उपकरण चलाते हैं, बड़े-बड़े उद्योग में बड़े छोटे मशीनों चलाते हैं। ये सारे कार्य करने के लिए विद्युत यानी इलेक्ट्रिसिटी का प्रयोग किया जाता है। इलेक्ट्रिसिटी कितने टाइप्स का होता है? इलेक्ट्रिसिटी दो टाइप्स का होते हैं, एक है एसी सप्लाई, सेकंड है डीसी सप्लाई। आज हम एसी सप्लाई के बारे में देखेंगे। पहले हम देखते हैं एसी सप्लाई क्या है। एसी का फुल फॉर्म है अल्टरनेटिव करंट, जो हम हिंदी में परिवर्ती धारा कहते हैं। अल्टरनेटिव करंट के प्रक्रिया एक निश्चित समय के बाद अपने डायरेक्शन ऑफ वैल्यू बदलता रहता है, इसलिए इस करंट को हम अल्टरनेटिव करंट कहते हैं। अल्टरनेटिव करंट का उत्पादन अधिक से अधिक करंट वोल्टेज पैदा किया जा सकती है, इसलिए लगभग तैंतीस हज़ार वोल्ट तक बिजली पैदा किया जा सकता है। इस करंट को जहां पर भी भेजा जाता है वहां पर भेज सकते हैं और वोल्टेज को हम ट्रांसफार्मर के द्वारा कम ज़्यादा कर सकते हैं। अल्टरनेटिव करंट महंगी नहीं है, क्योंकि ऐसी करंट को आसानी से जनरेट भी किया जा सकता है। एसी करंट का सबसे बड़ा फ़ायदा है इसे ट्रांसफार्मर की मदद से कम ज़्यादा भी किया जा सकता है। अल्टरनेटिव करंट से घरों में हम mixture machine, fridge, AC, TV, पंखा, कूलर, बल्ब वगैरह चला सकते हैं। हम देखते हैं एसी सप्लाई का खोज किसने किया था। एसी सप्लाई का खोज निकोला टेस्ला ने किया था। निकोला टेस्ला एक एडिसन कंपनी में एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर के रूप में काम करता था। निकोला टेस्ला ने अल्टरनेटिव करंट के ऊपर काफ़ी सारा रिसर्च किया था। उन्होंने एक्सपेरिमेंट के बारे में भी सोचा था। निकोला टेस्ला ने एडिसन नामक कंपनी को ये रिसर्च के बारे में बताया, परंतु एडिसन नामक कंपनी ने ये रिसर्च करने से मना कर दिया। फिर तो निकोला टेस्ला ने यह एडिसन नामक कंपनी को छोड़ दिया। इसके बाद निकोला टेस्ला ने एसी मोटर और एसी जनरेटर के ऊपर काम करना शुरू कर दिया। अंत में अठारह ईस्वी में टेस्ला ने एसी जनरेटर और एसी मोटर का आविष्कार कर दिया और इलेक्ट्रिसिटी को ट्रांसफार्मर के ज़रिए दूर तक डिस्ट्रीब्यूशन कर रहा था। योग बना के यहाँ कोसों किलोमीटर दूर तक इलेक्ट्रिसिटी को भेजा जा रहा था। ऐसे ही एसी जनरेटर का आविष्कार हुआ था। अब हम देखेंगे एसी सप्लाई का कुछ एडवांटेज। एसी सप्लाई 3300 केवी तक उत्पादन कर सकते हैं। एसी सप्लाई को 400 केवी तक ट्रांसफार्मर के ज़रिए डिस्ट्रीब्यूशन कर सकते हैं। ट्रांसफार्मर के ज़रिए अल्टरनेटिव करंट को हम आवश्यक अनुसार वोल्टेज को घटा सकते हैं और बढ़ा भी सकते हैं। एसी सप्लाई को single phase, double phase, three phase के होने के कारण बहुत ही लाभकारी होता है और यह फ़ायदेमंद भी है। एसी सप्लाई कम खर्च पे अधिक लाभ प्रदान करती है। अब हम देखते हैं एसी का कुछ डिसएडवांटेज। पहला है, एसी को स्टोर नहीं किया जा सकता है। सेकेंड है, एसी सप्लाई से बैटरी चार्जिंग नहीं किया जा सकता है। एसी सप्लाई को single phase motor self starter नहीं होता है, इसलिए एसी सप्लाई में खतरा बहुत अधिक होता है। एसी सप्लाई में मोटर को स्पीड आसानी से कंट्रोल नहीं किया जा सकता है, क्योंकि इसको कंट्रोल करने के लिए अलग उपकरण लगाया जाता है।
दोस्तों, वीडियो आपको कैसा लगा लाइक और कमेंट्स करके जरूर बताइए। आपका एक सुझाव हमारे लिए मार्गदर्शक बनता है। यदि हमारा चैनल के साथ जुड़ना चाहते हैं तो इसको सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपसे फिर मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।